सूर्य भगवान, आदित्य भगवान, दीनानाथ, इनके कई नाम हैं, तो वो अपार ऊर्जा के स्रोत हैं। आज जो है सूर्य भगवान अगर न रहे तो कोई जीव नहीं रहेगा। छठ पूजा में खड़ा होकर अर्घ देना पड़ता है, पानी का आचमन करना पड़ता है। ये बड़ा महत्वपूर्ण है, इसमें साफ सफाई का बड़ा महत्वपूर्ण है।
दीपावली के उल्लास के बीच छठ पर्व के रंग भी बिखरने लगे हैं। हमारी मौजूदगी इस वक्त लखनऊ के लक्ष्मण मेला मैदान में मौजूद छठ घाट पर है और यहाँ पर तैयारियां जोर पकड़ लिया है। आप तस्वीरों से अगर समझेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरह से खूबसूरत जो वेदियां हैं उनको सजाने का, बनाने का प्रयास जारी है। किस तरह से इस मिट्टी से आप देखिए, इस तरह की जो मिट्टी है इसका इस्तेमाल कर जो वेदियां हैं उनका इस वक्त निर्माण किया जा रहा है। इस तरह की पहले कुछ ईंटों को यहाँ रखा गया है, पानी का उपयोग कर इस मिट्टी को पहले गीला किया जा रहा है और फिर इस मिट्टी को इस अर्घ में कुछ इस कदर आप देखें अगर तो यहाँ पर ये वेदी है और इस वेदी में इस तरह से लगाकर पानी में करके इसको बनाने का प्रयास किया जा रहा है। केवल इसको बना निर्मित करने का ही प्रयास नहीं है, बल्कि इसके निर्माण के साथ इसको सजाने की भी एक प्रक्रिया होती है। क्या होती है ये आपको मैंने दिखाया जो निर्माण है, यानी कि किस तरह से वेदी बनाई जाती है। अगली तस्वीर आप देखिए, जब वेदी बनकर सूखती है तो कुछ इस कदर दिखाई पड़ती है। ये वो हिस्सा है जब ये सूख चुकी है, सूखने का इसका काम चल रहा है और एक वेदी बनकर तैयार है। इसी के इर्द गिर्द जो है वो पूजा की जाती है। अब आपको दिखाता हूँ एक और मॉडल यहाँ पर वेदी का, जहाँ पर इस वेदी में पेंट हो चुका है और ये वो तस्वीर है। इसके अलावा जो सबसे यहाँ पर फ्रेश जो वेदी कहूँ मैं, जो तैयार वेदी है तो वो यहाँ पर है। ये देखिए, इस तस्वीर को आप अगर देखेंगे तो ये पूरी तरीके से काफ़ी नई बनी वेदी है। इसको सफ़ेद पीले रंग से उकेरा गया है और एक पूरी नई निर्मित, नई नवेली निर्मित वेदी इस तरह से तैयार की गई है। परसों से छठ पूजा के तमाम कार्यक्रमों की शुरुआत है, उसको लेकर ये तैयारियां एक तरह से काफ़ी आगे बढ़ चुकी हैं। अब आगे की तस्वीर भी आपको दिखाता हूं जहां पर और वेदियां बन रही हैं। कैमरामैन संजय आपको एक एक तस्वीर यहां से दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। हर साल कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से लेकर सप्तमी तिथि तक छठ पूजा होती है। इस दौरान भगवान सूर्य देव की पूजा अर्चना और अर्घ्य देने का विधान है। इस व्रत को विवाहित महिलाएं विधि पूर्वक करती हैं। साथ ही पुरुष भी जीवन में आने वाले संकटों को दूर करने के लिए भगवान सूर्य नारायण की उपासना करते हैं, जिसको लेकर आप यहाँ लखनऊ में तैयारियां देख रहे हैं, किस तरह से अलग-अलग जो साइज़ हैं उनकी वेदियां बन रही हैं, किस तरह से ये चीज़ें चल रही हैं। जो सब तैयारियां हैं उसको लेकर नगर निगम से लेकर जितने भी विभाग हैं सरकार के वो हरकत में है। देखिए नगर निगम की गाड़ियां हैं, क्योंकि जो हिस्सा यहाँ पर जो घास पड़ जाती है आम दिनों में उसको हटाने का भी यहाँ काम चल रहा है। आपको तस्वीरें अगर देखिए दिखाऊं मैं तो ये जो घास है, क्योंकि ये जितना हिस्सा है यहाँ इस सा, साल के इस छोर पर ये इस तरह की वेदियाँ बनती हैं और वेदियों के लिए जगह और बन पाए इसलिए इस तरह की जो घास है उसको हटाने का काम नगर निगम द्वारा किया जा रहा है, जिससे वेदियों को एक आखिरी रूप दिया जा सके। जो ऑफिशियल्स हैं उनसे भी बात करेंगे, लेकिन आपको पूरी तस्वीर दिखाएंगे सुंदर घाट की। और आप समझिए कि अभी से ये सुंदरता का नज़ारा है। आने वाला दिन यानी कि जब पूरी तरीके से छठ पूजन शुरू होगा, शुरुआत होगी, उस वक्त किस तरह की प्रक्रिया होगी, किस तरह की तस्वीर यहाँ लक्ष्मण मेला घाट से निकल कर सामने आएगी। आप देखिए यहाँ पर किस तरह से जो निर्देश दिए जा रहे हैं वो यहाँ पर सार्थक दिख रहे हैं। बड़ी बात यह भी है कि जिस वक्त शाम को पूरा एक होता है अर्घ देने की शुरुआत होती है, यानी कि सात तारीख, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हर साल इस पूजन में शामिल होते हैं छठ पूजा के, और पहला अर्घ वही सूर्य नारायण को देते हैं, जिसके बाद यहाँ आए तमाम परिवार जो होते हैं वो भी मौजूद रहते हैं। अब आपको मैं दिखाऊं यहाँ पर तो प्रभुनाथ जो है यहाँ पर, जो कि अखिल भोजपुरी समाज के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, पूरी का यहाँ पर चीज़ों को देख रहे हैं, दिशा निर्देश दे रहे हैं कि किस तरह से सफाई होनी है, कहाँ कहाँ क्या पोस्टर्स लगने हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री का आगमन भी यहाँ पर होना है, उसको लेकर तैयारियां हैं। प्रभुनाथ जी हमारे साथ मौजूद हैं। प्रभुनाथ जी, आप बताइए मुझे क्या कुछ तैयारियां हैं यहाँ पर छठ को लेकर, आप लोग क्या प्लान कर रहे हैं?
देखिए, छठ की तैयारी तो दो महीना से चल रही है और तभी यह माने देश का सबसे अच्छा जो है ना व्यवस्था यहाँ रहता है और परम पूज्य योगी आदित्यनाथ महाराज जी यहाँ पर आके अर्घ भी देते हैं और जब से मुख्यमंत्री हैं तब से वो यहाँ आते हैं। खासकर नदियों की जो जैसे त्यौहार आता है, सारे लोग जो है नदियों में जाके अपना जितना पूजन सामग्री है डालते हैं, उससे नदियाँ जो है दूषित हो जाती हैं। उसको जो है छठ पूजा में जो अच्छा छठ पूजा में खड़ा होके अर्घ देना पड़ता है, पानी का आचमन करना पड़ता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। इसमें साफ सफाई का बड़ा महत्वपूर्ण है। छत्तीस घंटे का निर्जल व्रत रहता है। इसलिए मैं दो महीना पहले से ही मेरा पूरा भोजपुरी समाज और लखनऊ का नगर निगम, ये सारे लोग मिल के हम लोग लगातार श्रमदान करके इसको नदियों को साफ बनाते हैं। सारी व्यवस्था अच्छा होता है और सरकार द्वारा भी तमाम आदेश जो है हुए हैं। वो जैसे यहाँ पर मैटिंग की व्यवस्था है, लाइट जो है अच्छा से अच्छा सुन अच्छा दिखे, लोग आवें, कोई असुविधा ना हो, सड़क को वन वे किया गया है। यहाँ पर लोगों का जो हमारे व्रती लोग आएंगे, जो व्रत तोड़ेंगे, तो उनका भोजपुरी समाज के तरफ से निःशुल्क चाय रहता है। इस तरीके के यहाँ पर हमारे सात तारीख को दो बजे सांस्कृतिक कार्यक्रम शुरू होगा और आठ तारीख को जैसे भगवान भास्कर उदयमान होंगे उनके अर्घ दे के कार्यक्रम का समापन हो।
सुबह सवेरे चार बजे से अर्घ देने की शुरुआत होती है आठ तारीख।
हाँ, तो वो जब आएंगे लोग तो जब अर्घ देंगे, अर्घ देने के बाद जो है कार्यक्रम का समापन होगा। महिलाएं एक दूसरे को लंबी सिंदूर लगा के शुभकामनाएं देती हैं।
कुछ कार्यक्रम समझाइए जरा दर्शकों को, किस तरह से शुरुआत होती है पर्व की, तीन दिन चार दिन चलता है, क्या कुछ होता है?
देखिए, पहले तो शुरुआत नहाए खाए। नहाए मतलब कि प्राथमिक तैयारी।
सारे कपड़े धोना, किचन जो है, जो किचन में लगातार खाना बन रहा है वहाँ उस पर खाना नहीं बनेगा, इसके लिए चूल अलग बनाई जाती है। हालांकि खासकर मिट्टी का चूल बनाई जाती है जिसमें जो है सारे चीज़ें, नया बर्तन होता है कोई, तो इसमें सारे जो भी प्रयोग की जाते हैं सब जो है नए चीज़ ही, कपड़ा भी पहन के जो छठ घाट में लोग आएंगे वो नए, और भरसक जो है लाल कपड़ा हो, ज़्यादातर लोग प्रयास करते हैं कि लाल कपड़े में आए। उसके बाद जो दूसरे दिन खरना, यानी षष्ठी के दिन जो है, जो पंचमी और षष्ठी दिन होता है उस दिन उपवास रहता है। उपवास का मतलब खरना, भोजपुरी में इसको खरना कहते हैं। फिर उसके बाद जो है
महिलाएं अपने पति की दीर्घ आयु के लिए ये उपवास रखती हैं,
हाँ, परिवार के लिए, पति के लिए, अगर मान लीजिए कि पति नहीं है तो बच्चे के लिए, बच्चा नहीं है तो पति के लिए, और बच्चा नहीं है तो बच्चा होने के लिए, परिवार मैंने पूरे परिवार के लिए, सबके, हाँ सबके लिए, क्योंकि देखिए सूर्य भगवान, आदित्य भगवान, दीनानाथ, इनके कई नाम हैं, तो वो अपार ऊर्जा के स्रोत हैं।
सूर्य नारायण का आशीर्वाद प्राप्ति के लिए।
आज जो है सूर्य भगवान अगर न रहें तो कोई जीव नहीं रहेगा, तो वो साक्षात देव हैं, रोज रोज दिखते हैं रोज।
पहले पहले त्यौहार यूजुअली बिहार तक सीमित था, लेकिन अब जो रुचि लगातार उत्तर प्रदेश हो या तमाम मुंबई हो, जगह जगह देखने को मिल रही है।
अरे इंडिया छोड़िए, भारत छोड़िए, यह पूरे दुनिया में, लगभग पूरे दुनिया का कोई ऐसा देश न हो जहाँ पर यूपी बिहार के लोग गए हों। वहाँ छठ सिडनी में, ऑस्ट्रेलिया में, रूस में, कनाडा में, इंग्लैंड में, अमेरिका में, लाखों की करोड़ों की संख्या में अमेरिका, इंग्लैंड, रूस, कनाडा में लोग भरे पड़े हैं।
ठीक है,
और वहाँ पर फिजी में, आपके मॉरिशस में, सूरीनाम में
ठीक है। मुख्यमंत्री को लेकर क्या तैयारी है? मुख्यमंत्री आएंगे, पहला अर्घ देंगे।
जी मुख्यमंत्री चार बजे यहाँ आएंगे, उनका अर्घ होगा, उसके बाद वो मंच पर जाएंगे, उनका आशीर्वाद जो है जो भी यहाँ लोग रहते हैं, क्योंकि देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी का जो त्यौहार वहार लेके है बहुत ही सेंसिटिव रहते हैं लॉ एंड आर्डर के बारे में, खासकर महिलाओं की सुरक्षा के बारे में।
ठीक है,
आप देखे होंगे कि कितना, तो माननीय मुख्यमंत्री जब से वो मुख्यमंत्री बने हैं वो लगातार यहाँ पर आते हैं और छठ पर लगातार मॉनिटरिंग जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से लेके लगातार जो है शासन प्रशासन को निर्देश लगातार जारी हो रहा है।
तो सपोर्ट है इन लोग को। फिलहाल प्रभुनाथ जी हैं, पूरा आयोजन समिति जो है वो यही देखते हैं, हर साल इनको यहाँ आते हैं और चीज़ों की व्यवस्था देखते हैं। यहाँ पर जो मैदान है, जो छठ घाट है, वहाँ पर तैयारियां तेज़ हैं। साफ सफाई के कार्यक्रम भी आप देखिए तेजी से चल रहे हैं। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि छठ पूजा को लेकर जो भी आवश्यकताएं हैं उन्हें ज़मीन पर पूर्ण किया जाए, जिसके जिसको आप देख रहे हैं छठ घाट पर इस वक्त नगर निगम द्वारा साफ सफाई का कार्यक्रम चल रहा है, क्योंकि परसों से यहाँ पूरी तरीके से पूजन जो है कार्तिक मास का जो चौथी तिथि से लेकर सप्तमी तिथि तक चलता है वो पूर्ण होना है। अगली तस्वीर आपको मैं दिखाऊंगा गोमती के तट की।
ये वो हिस्सा है जहां पर अर्घ दिया जाता है। ये किनारे का छोर है, ये गहरा नहीं है, इसलिए महिलाएं पुरुष जो भी यहाँ पर आते हैं पूजन में, छठ पूजा के शामिल होते हैं, वो यहीं पर अर्घ देते हैं। इसीलिए आप अगर सामने की तस्वीर देखें तो जो पानी है उसकी सफाई का भी कार्यक्रम चल रहा है और आज शाम से लेकर कल तक पूरी तरीके से ये खत्म हो जाएगा। इसको लेकर व्यवस्थाएं की गई हैं। आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर इस, इस छोर को यहाँ पर रोक भी दिया गया है जिससे कोई हादसा ना हो पाए, क्योंकि आगे जो आप पानी देख रहे हैं गोमती नदी का वो काफ़ी ज़्यादा गहरा है, इसीलिए इसको इस बैरिकेड से पाट दिया गया है, यानी कि ब्लॉक किया गया है, यानी कि जो भी अर्घ देंगे वो इस छोर में देंगे और इस छोर में ही आकर वो स्नान पूजन जो भी प्रक्रिया होती है त्यौहार की उसे परिपूर्ण करेंगे। हालांकि क्योंकि बड़ा त्यौहार है, डर रहता है कि कहीं कोई किसी के डूबने का खतरा ना हो, इसको लेकर जो जल पुलिस है उसको भी अलर्ट किया गया है। और जिस दिन छठ का कार्यक्रम यहाँ पर शुरू होगा वहाँ यहाँ पर आपको जल पुलिस के भी लोग दिखेंगे और कुछ नाव से जो यहाँ पर पहरेदारी करेंगे या यूँ कहें जल पेट्रोलिंग करेंगे, जिससे कि अगर कोई अप्रिय घटना होती है तो उसे रोका जा सके। फिलहाल साफ सफाई के कार्यक्रम, जो नदी है उसको साफ करने की जो प्रक्रिया है वो, और वेदियों के मुस्कुराने की तस्वीर भी यहाँ से देखने को मिल रही है। और इंतज़ार है जब ये पूजन कार्तिक मास में शुरू होता है और सभी अपने परिवार की मंगल कामनाएं करते हैं। कैमरामैन संजय के साथ समर्थ श्रीवास्तव, लखनऊ, आज तक।